पूल को अच्ट का रएए है एथ है वोड मॉनिंग गाइस अयव दीपकराथो और आज के वीडियो में हम मैफ्मेटिक्स सिखा रहे हैं यह भी मैफ्मेटिक्स इसमें जो कान और समय आ यह वाई क्यूसन होते हैं उस तरह क्या है क्यूक्षण कर बारे हैं कि दो तीन बुश् एक काम को 12 दिमें और B और C लेकर उसी काम को या उस काम को 15 दिमें तका C और A मेकर उस काम को 20 दिमें कर्श करते हैं यदि एक एक एला उस काम को करेगे तो इतने दिम में भूर काम पुड़ा हो जाएगा इसकी आप्शन दे रहे हैं A, B, C, D चावर में से कोई एक आप्शन बैलिट होगा तो जेकर इसको कैसे निकालते हैं ये काम और समय का कुश्चन है इसका स्वेशन लेखते हैं सबसे पहले देखो कुश्चन देखो A और B मिलकर एक काम को 12 दिमें करते हैं मतलब A और B फिलकर एक काम को 12 दिमें करते हैं तो A और B का एक दिम का काम कितना हो जाएगा मतलब A प्लस B दोनों को हमें add जाएगा एक दिम का काम कितना हो जाएगा हम इसको तुड़ा शॉट टिम में लेके चल रहे हैं एक दिन में कितना काम हो जाएगा एक बटे बारा हो जाएगा इसको देखो समीकरा नमर एक है यह एक दिन का काम है यह पुटी बारा उससी B और C मिलकर उससा को 15 दिन मिलकर यानि B प्लस C मिलकर B और C का एक दिन का काम कितना हो जाएगा एक बटे बारा यह बटे भी लिए आजाए जिए जिन का काम होगा ना जैसे A और B मिलकर एक काम को बाराद में करते हैं तो A और B का एक निर का काम अबढ़े बादा होगा, ठीक है? इसी प्रकार B और C मिलकर 15 दिन में काम पढ़ते हैं, तो B और C का एक निर का काम होगा अबढ़े बादा, इसको बेजिते समिलर नमबर दो, इसी प्रकार C और A मिलकर, सी प्लस ए मिलकर उस काम को बीज में करते हैं तो सी और ए का एक दिन का काम इतना हो जाया था एक पटे बीज इसको हमने ले लिया समितरा नमबर पी ठीक है यहां कर क्लियर यह मतलब फुरा साथ टिक में लेके चल रहे हैं जरसे प्रित्योगी पर इच्छों में आ जाए तो जल्दी ही जल्दी कितनी तरह से कर सकते हैं तो हमारे तीन इक प्लस बी एक बटे बारा बी प्लस सी एक बटे मतला सी प्लस एक बटे मतला सी प्लस एक बटे बीज जब भी तभी इस तरह का कोश्चन आये पर इच्छों में ऐसे करना है आप क्या करना है सबसे पहले इन ती तीनो समी करों को जोड़ने को जोड़ने पर जोड़ने पर मतलब दोनों तरफ जोडने पर, यहां पर यह पर यह को रहा जाए है, दोनों तरफ जोडने पर, चुक है? मतलब तिनों समी तरफ जोडने पर, तो लेप एंड साइड इधर वाले सब्साथ जोड़े को, इधर दोने को, A-B, Plus B, Plus C, Plus C, Plus A, इक्वल, मतली दोने को, A-12,ulus A-15,ulus A-12, coch deixar पर यहां इतरथ जोडने पर, पर जोड़े को, इधर देखो A, A दो तुमस जाए हो गाया, B, B दोम-ध क्प्रश चुबी, G, C दोम-ध क्रूट सब्सक्रों पर, पर तुमस मयात्या, इधर क्या होगा, इधर मुझे LCM रेना पनेगा 12, 15, 20 का LCM, 12, 15, 20 का LCM क्या होगा, 12, 15, 20, मुझे तो बता, इसका 60 होगा, 70 होगा LCM, लेकि बेबिया तुम को LCM रेना सिता रहा है। 12 का पाल पाल परेना इस नो 2 का 4, 4 3 का 12. और इसका क्या होगा हैं दी? 3 x 5, क्या, 15 के 3 x 5, और 20 की क्या होगा हैं दी? 2 x 2, 2 2 जा 4, और 4 5 जा 20, मढ़े तो दुम नी चाहा हैं दी अब इसका LCम कैसे हिइसा नहागå LCM रहरो जो चोफा नंबर दो वार को टीफाgiyaim उसके बार 3 एक बार ही आयाkick और 2 इसमें भी इसमें भी दो बार आया अब 5 में फुर्स में एक बारा हैं यहां एक बारा हैं तो 5 एक बारा में यहां यहां जो बारा नेकिए 2 तू पुजा फर्र दो दूरी चार्टने आब 12 पंचे शाट्यानी 60 स्का एगसे लिए जिसको अमिल जाग उत्ताह मोरते हैं अब 12 का भार्दे ने 12 पंचे साथ पांच का अगमा हो एक में करो 5, 15, 16, 4 अगमा हो एक में, 20, 16, 17 अगमा हो एक में, मतलब इसका भाग देते हैं, जितना भाग पर जाता उस मुहत परवारी का भुटते हैं, तो यह कितना हो गया, 12 बटे 7, 12 एकम 25 से 7, कोई एक बटे 5 आगे, यह तो करम किसका है, 2 A, plus 2 B, plus 2 C का, एक बटे 5, इदा आगे को 2 सम्हिए कमन है, B plus C, equal एक बटे 5, आगे को इसो कैसे का सकते हैं, यह A, plus B, plus C, यह वरबढ़ गों तो B, आगे 5 और यह जो 2 से मृटिप्लाई को मैंने 2 आगे यह, यह 1 E, divided, B, plus 1, equal 1, 10, A plus B, plus C, equal 1, 10, मनलब तीनों को में इर्क पीनों का एक दिन का का नहुआ है इसको समील का नमबर 4 लेकिन मुझे निकालना किया है ऐस तो इसमें दिनों किसे दिन करेगा तो इसमें देखो, खुछ नहीं करना है, यह समें इतना curious वज़त दिन रहे हैं, तो लोगों को समझ में आ देखो, बाखी तो यह बहुत जल्दी निकलाएगा, दू से केंगे, अब देखो, एक काम निकारना है, तो B और C, समी करन ऐसे देखो, तो समी करन चार से समी करन दो को दोनों तरफ भटाने पर, दोनों तरफ भटाने पर, भटानों, चार यह है, A प्लस B प्लस C, और माइनस, इस पार भटाना, इसको बेहने ने कर दो, B प्लस C, अब A प्लस B, प्लस C, माइनस, प्लस पार माइनस, देखो, B प्लस का, माइनस का, C प्लस का, माइनस का, बराबर, इधर ऐसे देखो, 30 होगा, 10, 30 तिन नम्हाटिप्लाई लिया, पंद्रागुनी तीश नानी, एक बटे तीश आजाए, एका, एका, एक इधिना काम, बराबर इधर बटे, इधर बटे इधर तीश, और एकेला, उसी काम को, बराबर, तीश दिर में करेगा, बराबर, यह तो एक इधिन का काम है, और एकेला उसका को, तीश दिर में करेगा, ठीक है, तो तीश दिर में करेगा यह अकेला, भी इसका आप्षर कौन है, यह मैंने इसमें डीटेल से बताया है, वरना इसको हम बहुत आसानी से, क्वेश्चन को समझना बहुत जरूरी है, बाकि सौर्टिक तो जिसको इसमें एक बार समझ लोगे, तो आसानी से कर लोगे, तो बच्चों आप क्वेश्चन नमबर टू देते, सिंटीफाई साल करना है, सेवंटीएट सेवंटीएट दिवाइट ता साइन, 13 और प्लस 27 एकोल क्वेश्चन भाल, हमें क्वेश्चन मार्की जागे, बायोरी दालना है, तो इसको कैसे साल करेंगे, सेवंटीएट, सेवंटीएट दिवाइट अपान में 13 की देंगे, प्लस 27 एकोल क्वेश्चन मार्की, अब 13 का डिवाइट करने देजिए, अधक्तर में, 13 मन्यां, तेरा एकम तेरा तेरे छाम अढ़ता है, अफिर जियो तेरे छाम अढ़ता है, यानी 6, 06, और, प्लस 27 एकोल क्वेश्चन मार्क, इस्से बाद इसने, अधकर दो 606, प्लस 27 एकटर दो 630 इसका एंसर आएगा, मन्दब 630 इकोल क्वेश्चन मार्क, तो इस क्वेश्चन का जो एंसर आएगा, 630, इसके एंसर बाद इसके एंसर आएगा, ठीक है, अब क्वेश्चन नम्बर 3 प्याल आते हैं, क्या इसका सलूश्ण देखते हैं, क्वेश्चन मार्क रिखा है, क्वेश्चन मार्क को मैंने x माल दिया, अब पान में क्या लिखा है, 0.49, इसको लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, x अपान, इसको रूप में लिखो, 0.49, अब देखो इस point हटाएंगे, तो इसको कैसे चेंग करेंगे, इस point को मैंने हटाया, तो अपान 100 आजाएगा, क्योंकि एक दो, दो दिजित बाद point है, तो बन के आगे, दो जीटो आजाएंगे लिखनेंगे, अनलाग लिचे, Eึ को हिए, 6. अब इसको कैसे चेंगे, इसको लिए सकते है, x अपान, रूप उचाश बते 100 इकोल इसको कैसे सोलट चाते है, इसको solve कर सकते है एक्स बटे अब root देखो इसका जब root निकाने की उन्चास का उससे सास के उन्चास और इसदर दाउस्ट ठीक है एक्वल सिक्स अब जब इसको रहे से दिया हो इसको divide कैसे करते है यह दिए एक्स अपान 1 करो और 7 अपान 10 करो यानि उपर और नीचे का multiply कितना 10x आजाएगा अपान 20 का multiply 7 इक्वल 6 चिक्ग है याद समगने आजा 10x आपन 7 इक्वल 6 अपान 1 करो याद समगने आजाएगा 10x आपन 7 इक्वल 6 आपन 1 करो याद समगने आजाएगा तिरिया इसका इसमे और इसका इसमे तो 10x का वाल में तो 10x साच्छान 22 अब x बावा केक्ना आजर 22 बटे 10 तो x बावा तो 10 का माया देगे 22 में तो 10 बावा कैसे देगे 22 तो 10 आपन 26 दो बचा क्वाइन लगाएगा जिरू आएगा 10 दूना 20 यादि इसका x का माना आजरा 4.2 तो इसके वाल माना आजर दो आएगा इसका द्याक माना आएगा खूस्टें झाल झाल अब बच्वों question number 4 देखते हैं 60 का 15% की बराबर 30 का question mark percentage इस question mark को verify करना है तो इसका solution देखते हैं इसको 60 दिखेंगे का की जगे multiply आजाए 15 और जहां पर पेंटे की होता है वहां पर 100 करते हैं ठीक है अब देखो बराबर का सही जगा है एक बटे हंड्रेट एक बटे हंड्रेट धोमों करते हैं वह भी multiply भी तो कड रहा वह से हम यहां पर्पेंटेज उतार सकते हैं लेकिन मैंने समझाने के लिए पर्पेंटेज दिखेंगे अब देखो अब देखो पंद्रा एकम बंद्रा गुणी तीस और दो त्याई छे जीरू यानि थार्टी इक्वल एक्स आ गया तो एक्स बराबर कितना वजाएगा थार्टी देखो कितना यह कुस्ट्टन है इसके बार्टी हमारा वी आफ्रेंगे राइट अंसर रुपार थार्टी कुस्ट्टन मार्ट मैंने किसको माना था एक्स को माना था इस वज़े से हमारा एक्स का मान थार्टी आया ठीक है वच्छो अब कुस्ट्टन नम्बर 5 देखते हैं नाइटी का कुस्ट्टन मार्ट पर पेंटेज इसका सल्यूशन देते हैं तो उसका सल्यूशन ऐसे होगा 90 एक हैंगे, का की तब है multiply, उस चन्मा की तब है ने X माल दिया, इंडू पर पेंडेज की तब है 1 अपान 100, इक्वल 3.6, ये 0 से गड़ रहा, और 9 इंपू X अपान 10, इक्वल 3.6, इक्वल 9 इंपू X अपान 10, इक्वल 3.6 अपान 10, इक्वल 3.6 अपान 10, इक्वल 3.6 अपान 10, इक्वल 9 इंपू X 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 अपान 10, नचाओ प्षाट पीश, एक्स बाराब प्षाद, एक्स किसको माना था, एक्स किसको माना था, विश्चे लाँखो, इसके बारी नहारा, इसी अम्स बीडाइब था, जो एक्सको. अब चो कुश्चन नम्बर 6 लेखते हैं, सिर्फिफाइब नाक्स अब करना है, तो ये रूप में दे रखा है, 1-0-4-0-4, divided, divided का साइन है, इसको मान परना साइन होते हैं, ठीक है, और कुश्चन मान, इसको 6, इस कुश्चन मार्क के लिए रहे रहे रूफाइब करना है, अल्लाद के कुश्चन मार्क का मान निकाला है, आपसान है, A-12, B-17, C-24, D-29, तो कैसे हिगारे लेखे, पहले तो इसका वर्गूर मिलाते हैं, वर्गूर इसका क्यार है, दो वर्गूर कैसे हिगारे लेखे, इतना है, 1-0-4, 0-4, Márk अगा साइं, डिवाइड का साइं, और question mark वर्गूर इक रहे रहे हैं, इसका वर्गूर मिलाओ, तो कैसे हिगा 1-0-4, 0-4, अब मैं विछले लिए पर बनाते हों, इसमें पेर बनाते हैं, नाई इन साइड से, एक जोड़े, बन गए, बन कर दो न अब one, one job, one में divided करेंगे, तो one बार रहा, one से one subject करेंगे तो जिवो आएगा, ठीक है, इसके बार एक ये pair में जुड़ा उतार देगा, ठीक है, और इसका double करेंगे, one का double जो रुपा, ठीक है, लेकिन दो से बात नहीं बनेगी, एक pair और ये उतारना परेगा, तो यहाँ जिवो रखेंगे, फिर ये जिवो फोर आप करेंगे, ठीक है, अब एक जिवोंटी का डिवाइड़ करेंगे, इसमें इस 40 में, जिवो जिवो से मतला नहीं है, तो 20 पूजा, यानि पूजा, दो आर यहाँ, 20 गुना 40 होते हैं, वो दो यहाँ रखते हैं, इस दो का, इस द इसमें पूजा होगा, 2 गुनी, 4, 2 का 0 में, 0, 2 का 2 में, 4, इन 0 से मतला नहीं है, तो आप देखेंगे, यह सब 0 होजाएगे, 4 में 4 गया, 0, 0, 0, 4 में 4 गया, 0, यानि इसका गूज निकलेगा, वो 102 निकलेगा, यह वाला गूजा, ठीक है, तो 102 तो इसका गूजा गूजा फिर भाग में क्या है, question mark, बराबर, 6 गया कर दो, इसका क्या कर दो, cross multiplication, तो 6 गूजा गूजा, देखो, इसका इसमें गढ़ो, इसका इसमें, कोई से question mark की रहे, हम AX या Y मान सकते हैं, लेकिन हमें इसमें question mark रता, तो 6 into question mark, बराबर, एक सोज़े, ठीक है, अब question mark की पहिरू निकालना है, एक सो दो, जो question mark की रहे हैं, ये 6 इसमें भाग में चला रहा है, एक सो दो हो, बटे 6, अब 6 का भाग मुझे एक सो दो भी देना है, तो 6 का भाग देते हैं, एक सो दो में, 6 कम 6, मचे दिखने, 4, 10 में 6 दे 4, और 12, 6 सके 22, पुरा-पुरा भाग चला गया, तो हमारा तो answer आया ना, ये आएगा, सेवन्टीन, इसको मैंने खर एक बात बताया, फिर भाग निकालना बताया, पिर भाग निकालना बताया, मैंने इसके बाइसके बताया, तब थोड़ा ताइम दाया, ठीक है? तो इसका answer, भी आप से राइट answer होगा, ठीक है? अब चलते है, question number 7 पे, question number 7 उसमें भी कहरा आए, sum करना, simplify करना, तो इसका solution देखते है, 0.008, plus 6.009, और यह divide का sign है, और यह क्या निकाए, 0.7 आवरों स्काया, इक्वल question mark, अल्ला, question mark की बैरों करना है, तो इसको कैसे solve करेंगे, इसको निका 0.008, इसको निका 6.009, फिर पहले लग क्या करते हैं, इसका divide करेंगे, इसमें, इसमें, यह divide का sign लगा, और 0.7 multiply 0.7 का, जब multiply करोते है, 0.7 into 7 मतलब हो गया, 0.7 multiply 0.7, इसको बाइर आए, इसको whole square देखोगे, whole square का हम यह दे ले सकते हैं, अब इसका multiply करो, साथ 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 निचास, अब पॉइंट देखो कहां लगेगा, राइएड साथ से अधेक है, एक अधाफ उधर है, इसको यहानि कुल विलादे, जब हम 10 संदों देखते हैं, तो हम दोनों तरफ से निचते हैं, यह नहीं क्याँ कर देखा है यहानग आदिया 0.9 वो गलत हो जाएगा, क्या है या से एक नंग वाढ़ इधर हैं ढाइने तर्व से देखती है। ठीक है?? दाइने दर्व से कितने साइज प्राच है? राइचाइग साइद क्रू पैक। अधर है और गाउत भान गते है na से यहने होगाें तो होगding के स्ह прин Prabh तो यहां दसंदो लगेगा और इससे पहले चाहो तो 0 लगा जो चाहो लड़ा लगा तो को उधर भी पड़ेगा इसका एंसर यह रहेगा तो यहां पर मिलिख सकते हैं 0.49 equal question ठीक है यहां तक बात कर देगे और हम क्या करेंगे अब हम इसको लिख सकते हैं क्या 0.008 और ब्लस यहोंपी डिवाइट सका इसी में है तो पहले 6.009 अपान लेख दो 0.49 equal question ठीक है अब देको point रटाने हरें तो point रटाने लेगे ऊपर एक, जू तीन अक बार यहां पर दो, अब दो अक बार हमने कर देख से 2 point रटाएंगे लेहां पर रिख गएजन? Jesus cash क्योंकि इससे मिल तीन अक बनाना पढ़ेगा उपर तीन अक तो हमारा क्या अपर रहा देख성? पेटी इक्वल इंपोश्चन वादुए। अब क्या रहें चार्सो नब्दे में अब इसको भाग देना है। तीदा देना है। चार्सो नब्दे आख, अमने दिएस्ट जिएर्स जिएरो जिएरो नज थे तो चार सो नब्बे, चार सो नब्बे कम चार सो नब्बे, जिरो बचा इदर से पहरे लिया, दस से नोगया एक बचा, और इधर एक बचा, ठीक है? तो ये को आरे, अब देखो, ये सो तस बचा है इस नोगो तारा है, जिक है? अब चार्सो नब्बे तूना, जीरू, दोने मठारा, दो चको आठे तूना, 980, इससे बढाएंगे इन्हों, इधर 10 से आठ गाया दूर, अब 10 से बढाएंगे, फुल मिला के टोटर यह आजाया कि इतना, 12 पॉइंट समझी आठे हैंगे, उसको हम पॉइंटल इतना ले रहे हैं, कि बारा, अब यहां पॉइंटल आएंगे, जीरू बढ़ा हैंगे, फिर यह दो बार दाएंगे, तो फिर यह नौश्वस्ची, इस इस गाड़ यह चलता चलते हैंगे, तो हमने पॉइंट के यह नंत लिगा लिए इस समा के, तो यह आगया, 0.008 प्लस, इतना आगया, 12 पॉइंट फॉइंटल इक्या है, एक्वल पॉइंटल बाएंगे, अब इसी में आएट रब देंगे, आएट रब देंगे, मंदब ज आएसे चलते हैंगे, 12 पॉइंटल रिखा, और यहाँ जिरो पॉइंट तो क्या लिखेंगे, जिरो यहाँ लगाएंगे, पॉइंट ठीक सामने, अब जिरो, जिरो, एट ऐसे दोरेंगे, तो यह कितना रब जाएगा, एट, जिरो, फॉइंट और यह दो आजाएगा, यह जो आपसर में दे रखा है, पॉइंट के इधर वाली वैडू नहीं दे रखा है, इसको यह अब जाएगा लिया है, तो इसके बाद नमारा C आपसर में दे राइगा, तो इस प्रतार इसका करेंगे अब चोट नेक्स कुष्टन देखते हैं, A और B में करें काम 10 दिन में, और B और C में करें उस काम को मारा दूमें, तथा C और A में करें उस काम को 15 दिन में खर सकते हैं, कि यदे तीनों में तर उस काम को करें तो काम इतने दिन में पूरा पुछाने का बनलाब प्रस्क में यह तुच्छा गया है, A और B में गड़गा किसी काम को 10 दिद्में करते हैं, और B और C में गड़गा को 12 दिन में करते हैं, C और A विलिकर उस काम को 15 दिन में कर सकते हैं यदि तीनों विलिकर उसी काम को करें तो कितने दिने कर काम पुड़ा हो जाएगा सवाल यह है तो इसका solution दिखते हैं सिझे देखो साथ दिखाए A और B विलिकर एक काम को 10 दिन में करते हैं ठीक है तो सिझे सिझे साथ दिख से निगाल रहे हैं A प्लस B का एक दिन का काम बरावर दिन का को जाएगा एक रते 10 इसको समीना ने दिन दिन दिना इसी प्रकार इसको चार को ब्रैकेट में करते हैं इसी प्रकार आप B और C में कर उसका को 12 दिन में करते हैं यानि B प्लस C फोरो में कर B और C का एक दिन का काम बरावर हो जाएगा तो इसको समीना नमबर दिन दिन का काम इसके बात आगे कहरा है तथा C और A इसको 15 दिन में करते हैं यानि C प्लस A का एक दिन का काम एक दिन का काम बरावर एक बटे मंद्रा इसको समीन करन देखिया मैंने तीर अब इसमें कुछ नहीं करना है सिर्थ क्या करना है इन तीनों समीन करनों को जोड़ना है दोनों तरफ समीन करनों को दोनों तरफ जोड़ने पर मतलब लेफ हैं साइड बायापच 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 नाइन तरफ एक तरफ तो कैसे दो होगे देखो तो A plus B निखा है, अब रेके नगाते हैं, plus B plus C लिटको, इसके बाद C plus A लिटको, बराबर, इधर लिटको A बड़े 10, plus का निशान, बारापों की हम जोल रहें हैं, तो तीनों में plus plus लगा दिया, क्या है? क्योंकि जोल रहें, अब यहाँ A, A, A निखा है, तो कितना हो गया? तू A, B दो बाल लिखा, तो तू B हो गया, इसी प्रकार C दो बाल लिखा, तो तू C बनाबर, और इधर क्या करेंगे, 10 और 12 पंदरा का LCM लेगे, लगुत्तम सभापुर्ण, को LCM कैसे नहीं कालते हैं, तो मैंने बताया है वेसे, देखो 10, 12, 15 का LCM कैसे निकलेगे, इसको भुणन उखंड बिद द्वारा निकालते हैं, तो पैसे में दालेगे, इसको भुणन उखंड बिद द्वारा निकालेगे, और दू पंचे, 10, इसको 4 याइँ बारा होचे, चार कैसे होगे, तू तू द्वारा निकालते हैं, तू द्वारा निकालते हैं, तू अब हम क्या करेंगे, इनका LCM निकालेगे, LCM कैसे निकालेगे? LCM ॆइकवार नबर है, तो सबसे जो लोइस नबर है, तो सबसे सबसे छोटा नमर, 2 है, मैगजमं कित million कितनी बारा है, उसको भूलेगे? मैगजमं 5 कितनी बाराए, 2 बारा है और यह बारा है, इसके बार तीन देगेंगे, तो एड़ in गुपंग मम्हटी आए गोぎ मतर हमी दुपह दुर्टोछ सबैते हैं हगहा है अग्यों ख़म तो में तो कि अगर पिदॆ कि बख़ले कि लिते हैं कि वांख देखिए गई अ सब्वक्तनी का वह क्रशा हिएं तो सब्पुझ पमें खुद रुट कंव तो इसका जो एल्जियम होगा, वो 60 आए है, मतलब साथ, अब हम क्या करेंगे, दस का इसमें डिवाइड करेंगे, भाग देंगे, दस चल्दा साथ होती है, जितनी बार भाग जाती है, उसमें एक का गुणा करते हैं, उपर आ लेका, तो 6 बार या 6 का 1 में जब बुणा करेंगे, मृल्टिप्लाइ भाग करेंगे, तो इसका आया है 6, प्लास 12 का इवाइड करेंगे, बारा पंचे साथ, 12-5-10, 12-5-10, 12-5-10, 12-5-10, 12-5-10 एतना होका 60 होता है, इसके बाद प्लास 15 का ड्रो 60 में 15 चुको साथ इतने है यानि 15 फोर जा 60 तो इतनी बाद या 4 बाद 4 का पन में मल्लिप्लाई करेंगे तो 4 आवि को एक ड्रो चैवान 11 ग्यार चार पंदर बटे 16 6 फ्लस 5 फ्लस 4 टोटल एक करके 15 हुआ अब यहो 15 इकम 15 फंदर चाथ 15 बजा 15 फिटी फोर जा 60 तो इसका जो वैलू आया 2A प्लस 2B प्लस 2C इक्वल 1 अपान खोर आया यहां तक्रियत इसके बाद देखते हैं जो मुझे दियूमा में वह कुश्य मारा जाता है A और B येकर एक काम को 10 दिन में B और C लेकर उस काम को 12 दिन में और तद्धा C और A लेकर उस काम को 15 दिन कर सकते हैं तो यह बताओ यदि तीनों मिलकर उस काम करें तो कितने दिन में पूरा काम बजाएगा इसमे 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 समे इसमे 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 अब इसके आगे क्या करेंगे अब जो यह 2 है यह मुल्टिप्लाई रहे है 2 इंटू ब्रैकेट में A प्लस B प्लस C इक्वल 1 अपान 4 तो इस चीज को कैसे भी सकते हैं इस चीज को दिरे नहाई है यह जो 2 है ना वो इधर मुल्टिप्लाई हो जाए है मुझे रिदालना है A प्लस B प्लस C इक्वल 1 अपान 4 मुल्टिप्लाई रहे है यह जो 2 मुल्टिप्लाई था ज़रेंट्स आगे वे मल्लबाए पच्छ में वो जब काहने पच्छ में जाएगा तो नीचे जाएगा इसको क्या बोलते हैं दूपर वाले को नुम्रेटर इना नीचे वाले को दिनावमेटर यंदी में बोलते हैं अंस नीचे वाले को हाथ तो यह जो 2 है हर में जाएगा जिसको हम दिनावमेटर बोलते हैं तो तीनों मिलकर आठ दिन में काम पूदा करेंगे आठ दिन में काम पूदा करेंगे और यह हमारा है सरुपा यह एक तीनों मिलकर अकी काम, यह पुला काम इक प्पटे यह तो तीनों मिलकर पूदा काम आठ दिने करेंगे तो इस तो इसमें आठ आठ देश्शार को पूदा डेक है इसके थाज रड़ यह हमारा वी आठ आठ orange यह है तो इस प्रकार हम ये काम और समय का question निकाल सकते हैं इसको तो हमने बहुत की केज समझाया लेकिन वैसे कर question में मुझे इसका मुझे दियान पता है ना कैसे कैसे निकालना है मैं तो इसको दो टेक मिनट मिने लगी का हो जाया मुझे पता है कि इसका LCM इतना होता है मुझे देखने से पता चलता है कि 10-12 पता LCM सुष्टी होगा मैं तो एक मिनट में निकाल वैसका लेकिन वैसे समझाया जिससे आसानी सिर्स समझा जब सकते हैं बाकि जब practice हो जाएगी बहुत जल्दी आप निकाल सकते हैं question को समझना बहुत ज़रूरी है बाकि निकालने तो कोई भी निकाल देगा अब बच्वो question नमर देते हैं next एक तमरा 16 मिटर लंबा तथा 10 मिटर चोड़ा है उसके फर्स में दो मिटर लंबे और एक मिटर चोड़े पत्थर लगी है मतलब पत्थरों की संख्या लगी है कमरा जो है 16 मिटर लंबा है 10 मिटर चोड़ा है और उसकी जो फर्स मालो यह कमरा है यह 16 मिटर लंबा है और 10 मिटर चोड़ा है ठीक है मालो यह कमरा है ठीक है यह जो लंबाई है, यह क्या है, 16 मीटर, ठीक है, लंबाई में योग, और चोड़ाई इतनी है, चोड़ाई यह, चोड़ाई यह रखी है, 10 मीटर चोड़ा है, यह कमदा है, ठीक है, थे, पर्स में 2 मीटर लंबें और 1 मीटर चोड़ा है, बहुत, जो पथर है, वो 2 मीटर, यह 2 मीटर लंबा है, और 1 मीटर चोड़ा माँ टोद इतना पथर है, यह उन मीटर, यह है दो मीटर ठीक है यह पत्था है यह कमरा रहा है ठीक है तो 16 मीटर लंबे कमरे और 10 मीटर चोड़े कमरे के फर्स है ठीक है यह पर्स है कमरे की फर्स है यह कमरे की फर्स है तो इसमें जो पत्थर रहे हैं वह उसकी पत्थर की जो लंबाई है दो मीटर और चोड़ाई है एक मीटर तो मुझे यह बताना है कि 16 मीटर लंबे का 10 मीटर चोड़े कमरे के फर्स हुए कि दिमें पत्थर लगेंगी पत्थरों की सब्सक्राइब तो इसका सर्यूसर देखते हैं ठीक है इसका सर्यूसर देखते हैं कमरे के तो दीक है वरस का छेच्ठ फल ईसमें कैत्र देखते हैं कमरे के फर्स का छेच्ठ फल नीदेगे कमरे के फर्स का छेच्ठ फल सिपना लंबाई हि बुढि चोड़ाई होता है तो बराबर कम्रे की लंबाई कितनी है 16 मिंटर और चौड़ाई कितनी है 10 मिंटर तो बराबर कितना हो गया है 160 वर्ग मीटर यह तो आगया कम्रे की फर्स का छेट पर 160 वर्ग मीटर अब निकालना एक पत्थर का छेट पर बराबर लंबाई कि चौड़ाई लंबाई बुड़ी चौड़ाई तो पत्थर का छेट वर्ग मीटर यह तो आगया एक पत्थर का छेटर मुझे पत्थरों की संख्या दाल लगी है तो क्या करेंगे डिवाइट करेंगे मुझे भी डालना एक आए अथरों की संख्यावाद या कुल संख्यावाद प्ल प्त्र का चेतर पर कितना निकाला है एक सो साथ वाई मिटर इसमें भाग देते हैं जो पत्थर का चेतर पर कितना निकाला है दो वाई मिटर दो से काट वो टूवर्ण सोला यानि पत्थरों की संख्या अस्षी आए ठीक है तो मालगो इसके आफ्षान A है B है C है D है तो मालगो इसके आफ्षान अगर दिये होते 90 80 70 100 तो जो यह पत्थरों की संख्या आई है पत्थरों की कुल संख्या अटनी आई है अस्षी तो इसके बाड़िग हमारा B आफ्षान यह रागेता है थीक है तो इस तरह के कुश्चन परतियोगी परिच्छों में बहुत सारे आपने है तो आधिता कोई रुप्रतियोगी परिच्छा उठाग देगों इस तरह के छेट परवाले या ब्रत का छेट परिच्छ भी इस तरह कुश्चन कोई न कोई आजाते हैं करे लगर का न बहुत है अब question number यह देते है next 1 by 3 plus 6 by 7 divided by divided by यह अथारा बटे 21 चीट है तो इसका solution देखते हैं question बाती है बहुत है 1 by 3 plus 6 by 7 और भाव का निसान इसका solution देखते हैं 1 by 3 plus 6 by 7 divided by 3 upon 21 equal question बाती है तो इसको लिखेंगे 1 by 3 plus 6 upon 7 अब जो इस दिवाइड़ लगा है ना इसकी यह हम multiply लाते हैं और इस संध्या को प्रड़ते हैं जो नीचे लिखी है ना उसको लिद्धो उपर और जो उपर लिखी है उसको लिद्धो नीचे और इसको solve कर लिखेंगे मतला किसमे क्या करना है जब divided लगा हो इस तरह के question में तो यहां multiply लगा देना नीचे वाली संध्या ऊपर पहुंच जाएगी और उपर वाली नीचे अब देखो यह multiply नहीं तो 6 की 18 शात्या 21 ठीक है शात्या 31 तो हमारा answer कितना आगा 1 by 3 और 3 upon 3 equal question mark अभी रहत है जब बेर समान होती है दोमी मानलब यह कुन्को प्या हो इसको उपर वाले वो बोलते हैं Aans हिंडी में और नीचे वाले को अपले है हर्ड जैसे, मार लो पाँ सब्टे नी दिखा नहीं में तो महानों पांखो अईस इसको भोलते हैं हर्ड और इसको अम्रेजी में बोलते हैं नुम्रेटर इसी को अम्रेजी में बोलते हैं, डिनॉमिनेटर, डिनॉमिनेटर, इसी को साथ में एनाम लिख सकते हैं, और डिनॉमिनेटर को बी आर लिए सकते हैं, तो ये भी जाना जरूरी है कि बचों को नहीं कुटारे, ठीक है, आप देखों ये 1 by 3 आगया, प्लस 3 by 3, एक्वल कॉस् इस तरह से, दोनों के हर समान होगें, तब LCM लेना बहुत अरसान होगा है, तब कैसे क्या करेंगे, ये ही जब हर समान तो 13 LCM होगा, और उपर वारे जोगते हैं, 1 plus 3, एक्वल कितना अगया, 4 by 3, ठीक है, 4 by 3 आगया, एक्वल कुस्चन बार, ठीक है, 4 by 3, तो इसमें तो, एक्वली इसमें, एक E option और था, वो मैंने लिखा रहे हैं, ये चारी option लिए हैं, तो मैंने C option लिए 4 अठे 3 लग दिया है, ठीक है, तो कुस्चन बार की बहुत क्या आजाए, 4 अठे 3, ठीक है, ये ही मैंना answer, क्योंकि, तो इसके बारी हमारा, C option ये र इसमें मैंने लिया था, उसमें 5 option ये रहे हैं, ये कर था, वो मैंने नहीं था, तो इसमें C option लिए मैंने ये बारी रहे हैं, तो answer is 5 लिए हैं, 4 by 3, ठीक है, आप देखते हैं, एन फ्कुस्चन, Simplifying, 2 power 30 divided by 2, इसका answer जाए, इसके तो आप सब दे रहे हैं, A, B, C, D, इसको सब रहे हैं, इसको क्या बोलते हैं, exponent बोलते हैं, ठीक है, तो इसके option है, 2 power 29, 2 power 28, 2 power 31, 2 power 35, तो इसका solution देखते हैं, 2 power 30, upon 2 भाई, तो इसको कैसे simply by करेंगे, बराबर, 2 power 30 जासे लिखो, और 2 को लिख सकते हैं, 2 power 30, ठीक है, अब उसके लिखा सकते हैं, 2 power 30, अब यहां लागाओ, बढ़ती उनादे, इस 2 power 1 को जब उपर ले जाएंगे, यह को हो गया हमारा क्या हर, और यह हो गया आइस, इस हर को जब उपर ले जाएंगे, मानुच प्रू गया, तो पावर का साइन बदल जाता, पावर का लिखान 2 power 1 है, plus 1 है, तो यह माइनस 1 हमारा, चीक है, यहां का समझत दो आखेंगे, अब जो बेस इसको क्या को बोलते हैं, इनको बोलते हैं, बेस अंग्रेजी में, धिंडी में आध भर बोलते हैं, आधाः, और इसे क्या को बोलते हैं, यह जो लिखा, इसको हिंडी में घाथ बो होते हैं ठीक है जब बेश समान होते हैं यहाँ पर लिख लोग जब आधार समान होते हैं तो उनकी घाते जुड़ जाती है ठीक है तो जब बेश समान है तो बेश मतलब आधार यहाँ दोग यहाँ तो घाते क्या होते हैं जुड़ जाएंगे यानि 2 पावर 30 और प्लस यह ब्रैकेट माइनस उनकी हो तो बराबर 2 पावर 30 यह माइनस क्योंकि जुड़ती है तो हम लेक्पलक लाए है लेकि यहां इसका पावर माइनस है ना तो यह माइनस इसके प्लस को माइनस करते का अबर तो की बात 30 से एक अटाव तो 29 आधार यहान जब 30 से 1 सब्सक्राइब तो कितना आजाए तो इसके एक्वार्डिन हमारा एक आपसा निजराई नहीं सब्सक्राइब इस तरह की कुस्चन एक्सकोनेंट के आज आते हैं परिछाओं में तो ऐसे करेंगे करेंगे हम नहीं सर्छाद है आते हैं कामचेँप नहीं सन्चरत वैंगे्श में कितना प्रक्षया हाक्क्षया है आ प्टे тобे एक्षफश्या व्सक्तृ नहीं सब्सक्षया है सब्स्कृति यहां माओ सो धन्यादिव cohort उश्षरा आते हैं दृतिक कोक्तित हैं कुस्चन जाने, 2 power 21 multiply 64 multiply 30 upon, 2 power 31 multiply 120 multiply 2 power 21 इसको सिंप्रिफाइग दना है तो इसको सबस ऐसे करेंगे, solution देखते है, 2 power 81 multiply 64 multiply 32 upon, 2 power 31 multiply 148 multiply 2 power 21 ठीक है, अब नहां करेंगे, पहले तो यह तो power में है, इसको power में convert करेंगे, तो कैसे करेंगे, इसको वैकर हुष्टराइगे एक गडिण धांड, बोदमी, दोनी 6, बोनी 6, बोनी 16, बोनी मल्लाप 2 पुजा 4, 1 पुजा 8, 60, 60 पुजा 30 पुजा 30 पुजा 6 तरह से Divide 2 power 30 Multiply अवे एक सवाथ 20 है कमूद दो तुनि 4 दुनि 8 दुनि 16 दुनि 20 दुनि 7 चंचंच चंपर्दुनां एक सवाथ 20 और Multiply 2 power 30 2 power 21 अब देखो, में यहां से शुरू रिखा है 2 power 81, multiply यह 2 मित में, 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो इसको 2 power 66 रिखा है 2, 2, 6 बार रिखा है, तो 2 power 6 रिंट 2 यह 2 मित बार रिखा है तो 2 power 5 upon 2 power 31 रिखा है यह 2 कितनी बार है? 7 रिखा, यानि 2 power 7, multiply 2 power 20 रिखा अब उसको solve कर लेते हैं चुम्कि बेश समान किसके है, घा समान है तो पावर है क्या सब जोड़े है 81 देखो सकते, जो आढ़ा है 2 है तो 81, 6, plus 5 रिखा है 20 रिखा में रिखा है रिखा है हार में है यह यह आजाएरा साइटिस 88, 49 यानि यह आजाएरा 59, 2 power 59 अर उसको कैसे ने सकते हैं? 2 power 92 यह जब 2 power 59 उपर जाएगा तो minus 59 रिखा है समझें? इस पतार यह हम करें 2 power minus 59 चीक है? फिर यह आपको रिखा में रिखा है तो बराबर जब इस पाधार समान की तो पावरें जूर जाएगी लेकिन प्लस माइनस 59 आप रिखेंड रिखेंगे तो बराबर 2 power 92 इस प्लस की ज़एगी ने माइनस 59 हो जाएगा तो तो बराबर कितना आजाएगा 2 power कितना आजाएगा 92 से 59 सब्ट रिखेंगे 92 से 59 सब्ट रिखेंगे 12 से 9 रिखें 8 अच्छा 8 से 5 रिखेंगे यानि 2 power 30 इसका आइसा प्लेक है प्लेक है कमान दो इसके आपसम दिये होते प्लेक है प्लेक है प्लेक है 2 power 30 2 power 30 2 power 30 प्लेक है तो इसका भी आप सब्सक्राइब इस तरह से प्लेक है प्लेक है झाल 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 झाल